रोजगार सहायक किडनैपिंग केस आरोपी दीपक यादव ने सोशल मीडिया पर वीडियो जारी कर खुद को बताया बेकसूर। जिले के पिछोर जनपद के खैरवास जनपद के रोजगार सहायक बलराम शर्मा के अपहरण में आरोपी बने दीपक यादव ने वीडियो जारी कर खुद को बेकसूर बताया है। साथ ही रोजगार सहायक पर पीएम आवास में अवैध वसूली के आरोप लगाए हैं। उल्लेखनीय है कि पिछोर जनपद के खैरवास पंचायत के रोजगार सहायक बलराम शर्मा का फिरौती के लिए अपहरण कर लिया गया था। बदमाश रोजगार सहायक का अपहरण कर झांसी की सीमा में प्रवेश कर चुके थे। पिछोर पुलिस ने रोजगार सहायक को बरामद कर इस मामले में अपहरण सहित डकैती का मामला दर्ज कर लिया है। इस मामले में आरोपी बनाए गए दीपक यादव ने वीडियो बनाकर खुद को बेकसूर बताया है और रोजगार सहायक पर लगाए अवैध वसूली का आरोप लगाया है। वीडियो जारी करते हुए दीपक यादव ने कहा, मुझ पर बलराम शर्मा सहायक सचिव द्वारा लगाए गए सारे आरोप निराधार हैं, क्योंकि मैं पूर्व में बजेरा पंचायत से सरपंची का चुनाव लड़ चुका हूं। एक राजनीतिक षड्यंत्र के तहत मुझे फर्जी केस में फंसाया जा रहा है। मैं सहायक सचिव द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना में अवैध वसूली के संबंध में एक शिकायत दर्ज कराई थी, जिसकी कॉपी मेरे पास है। इसी के तहत उसे षड्यंत्र के तहत फंसाया जा रहा है।
मेरा नाम दीपक यादव है। ना ही मेरे द्वारा कोई ऐसा अपहरण, ना मेरे द्वारा कोई लूट, किसी प्रकार का बलराम शर्मा के खिलाफ कोई भी ऐसा प्रकरण मेरे द्वारा नहीं हुआ है, ना ही मैंने ऐसा कोई प्रकरण किया है। मेरे ऊपर सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक षड्यंत्र के तहत झूठा केस लगवाया जा रहा है, अपहरण का, लूट का। मैंने सिर्फ पंचायत खैरवास में कोटरा ग्राम में जो पीएम आवास के कुटीरों वालों से पैसे लेने का प्रकरण चल रहा था, जीआरएस बलराम शर्मा खैरवास पंचायत के हैं, तो उन उसमें रोकने का बोला कि पैसे लेने के लिए शिकायत की जाएगी, तो इसके संबंध में मुझ पर झूठे झूठे षड्यंत्र और झूठे केस लगा के मुझे फंसाया जा रहा है।